तो बंगाल के खिलाड़ी मनोज तिवारी और उन्होंने बड़ा आरोप लगाया है पूर्व कप्तान, पूर्व लेजेंड खिलाड़ी, आईपीएल में तो अभी खेल ही रहे हैं तो अभी पूर्व तो नहीं कह सकते, लेकिन भारतीय टीम के लिए पूर्व हो चुके हैं। महेंद्र सिंह धोनी के बारे में बहुत सारी बातें उन्होंने कही हैं, उन्होंने बहुत सारी बातें को लेकर क्या कहा है। रिटायरमेंट अभी लिया है उन्होंने फर्स्ट क्लास cricket में और सभी प्रोफेशनल cricket से मनोज तिवारी ने, क्योंकि बंगाल की तरफ से खेल रहे थे, भारत की तरफ से तो रिटायरमेंट ले चुके थे, लेकिन अब फर्स्ट क्लास में यानी रणजी भी खेलते हुए नहीं नजर आएंगे। और यही रिटायरमेंट के बाद जो अंदर जो कह सकते हैं ना आशीष कि इतने दिनों, दिनों से भरा हुआ था, वो सभी एक तरीके से बातें निकली।
जो भरा हुआ
सबसे पहले आपको बता दूं उन्होंने महेंद्र सिंह धोनी को लेकर क्या-क्या कहा है। उन्होंने कहा कि जिस तरीके से मुझे मौके नहीं मिले, वो एक तरीके से गुस्सा थे। एज it is word मैं आपको बता दूं कि उन्होंने क्या कहा है। मैं महेंद्र सिंह धोनी से यह पूछना चाहता हूं कि 2011 में सेंचुरी लगाने के बावजूद मुझे प्लेइंग 11 से क्यों ड्रॉप किया गया। मेरे अंदर भी virat kohli, rohit sharma जैसे हीरो बनने की काबिलियत मौजूद थी, लेकिन मैं आज देख रहा हूं कि कई खिलाड़ियों को मौका दिया जा रहा है, जिसे देखकर मुझे दुख पहुंचता है। मतलब आप एक भारत के लिए खेल चुके हैं आशीष, इस तरीके से सब तो आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते।
और आप अपने यंगस्टर्स के लिए, उन्हीं के साथ ही हैं, यंगस्टर्स के लिए ऐसी चीजें बोल रहे हैं कि उन्हें मौका मिल रहा है, तो यार हाँ, मुझे दुख हो रहा है, गलत चीज है।
तो मुझे दुख हो रहा है। मतलब आप इस तरीके से तो बातें,
और cricket भी तो अब ज्यादा हो गई है ना, अब उस हिसाब से cricket ज्यादा हो गई है।
हाँ,
और अब इंडिया टीम ऐसे ट्रांजिशन में है जहां नए खिलाड़ी आ रहे हैं और पुराने जा रहे हैं। उसकी उस समय आप देखिए ना 2011 में आप किसकी जगह वो, वो फेस ट्रांजिशन का था ही नहीं। सचिन थे, हाँ, सचिन, सहवाग, ओपन, वो बिल्कुल सेट पैटर्न था।
वो बड़े-बड़े थे वहां पे, जाहिर सी बात है, वो
उसके बाद युवराज सिंह थे, सुरेश रैना थे, वहां पे महेंद्र सिंह धोनी खुद थे।
ग-, नीचे, नीचे मिडिल ऑर्डर तो बिल्कुल पैक्ड था ना वहां पे।
पैक था,
अगर नीचे अगर बात करें तो यूसुफ पठान जैसा खिलाड़ी, जो विस्फोटक अंदाज दिखाने वाला खिलाड़ी, जो गेंदबाजी भी करके दे सकता था आपको, वो जब टीम से बाहर बैठ सकता था तो मनोज तिवारी जो गेंदबाजी भी उतना नहीं करते थे, हालांकि फर्स्ट क्लास cricket में थोड़ा बहुत गेंदबाजी उन्होंने किया है, लेकिन आप इस तरीके से आरोप लगाना कि मैं rohit sharma, virat kohli जैसा सुपरस्टार बनता अगर मुझे मौके मिलते, लेकिन नंबर क्या कहते हैं आशीष, वो तो बिल्कुल मतलब एक तरीके से आ, साथ नहीं देते।
नंबर बिल्कुल साथ नहीं है उनके,
वैसे बता दूं 12 मुकाबले खेले हैं उन्होंने, ओडीआई मुकाबलों की मैं बात कर रहा हूं, एक शतक है, एक अर्धशतक है, लेकिन शतक लगाने के बाद जो वो कहना चाहते हैं ना कि शतक लगाने के बाद 14 मैचेस तक, जो भारत ने ओडीआई मुकाबले खेले थे, 14 मैचों तक उनको बाहर करा गया था। ये जाहिर सी बात है अच्छा नहीं होता, लेकिन वेस्ट इंडीज के खिलाफ आपने शतक जड़ा, उसके बाद बड़े ट्राई सीरीज हुए, सीरीज हुई तो उसमें शायद आपको बाहर बैठना पड़ सकता है, लेकिन आपको फिर मौका दिया जाता है।
फिर मौका दिया जाता है।
फिर मौका देने के बाद आपके परफॉर्मेंसेस उतने अच्छे नहीं रहे। एक 67 रन की पारी देखने को मिली, उसके बाद 2 रन, 2 रन, 22 रन, ऐसे परफॉर्मेंसेस करोगे, वो भी उस एरा में जहां पे बड़े-बड़े खिलाड़ी थे टीम में। ऐसा नहीं था कि एंट्री के लिए तैयार थे, बड़े बड़े टीम में खिलाड़ी थे, उसके बावजूद तो आपको बहुत मुश्किल था उस तरीके से, लेकिन फर्स्ट क्लास cricket लगातार वो घरेलू cricket में बंगाल के लिए खेलते रहे हैं।
हाँ, और एक चीज ये भी थी ना कि ऐसा लगता होने की थोड़ा नीचे मौका दिया गया, लेकिन अगर बात करें virat kohli की तो virat kohli भी शुरू में नीचे खेलते थे और उनका 50 का एवरेज था, तो यानी कि वो लगातार रन 40 50 40 50 बना रहे थे, इसीलिए टीम में जुड़े हुए थे। जब आप स्टार्ट करते हैं तो सब नीचे से खेलते हैं, गौतम गंभीर छठे नंबर पर आते थे, वीरेंद्र सहवाग भी शुरुआत में नीचे आते थे, तो आप स्टार्ट करते हैं तो कम मौके दिए जाते हैं और जो कम मौकों में ही अच्छा कर दे उसे ही जगह मिलती है मेरे हिसाब से।
बिल्कुल, और वही एक टी ट्वेंटी भी खेला उन्होंने, आंकड़ों की अगर बात कर ही रहे हैं तो एक टी ट्वेंटी मुकाबला खेला है जहां पे सत्रह गेंदों पर पंद्रह रन बनाए, और इस इस परफॉर्मेंस के हिसाब से तो शायद हो नहीं सकता कि अगले मुकाबले में मौका आपको मौका दिया जाए। हालांकि डेब्यू उन्होंने बहुत पहले कर लिया था, 2008 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ गाबा में उस मैदान पर डेब्यू किया, ऐतिहासिक ग्राउंड पर, जहां पे नो रिजल्ट पे मुकाबला समाप्त हुआ था, वो रिजल्ट आ नहीं पाया था, जिसमें बड़े-बड़े खिलाड़ी फ्लॉप रहे थे, ब्रैटली ने उनको बोल्ड किया था।
हाँ।
लेकिन उसके बाद भी अगर देखें तो लगातार अंतराल के बाद वो बाहर अंदर होते रहे हैं। 2015 में उन्होंने अपना आखिरी वनडे मुकाबला खेला, उसके बाद आईपीएल में शिरकत करते हुए नजर आए। आईपीएल में भी उस तरीके की बल्लेबाजी देखने को नहीं मिली। अगर आप ये बातें कह रहे हैं कि मैं rohit sharma, virat kohli के कैलेबर का प्लेयर था, तो आपको आईपीएल में कम से कम उस तरीके से परफॉर्मेंसेस करने चाहिए थे। पुणे सुपर जायंट्स के लिए आखिरी मुकाबला खेला था उन्होंने, तो वहां पे अगर उस तरीके से परफॉर्मेंसेस करते तो उनको मौका मिलता है। तो आप पे छोड़ते हैं कि आपको क्या लगता है कि क्या ये जो बातें हैं जो मनोज तिवारी ने बोली है महेंद्र सिंह धोनी के बारे में, उनको मौका ना देने के बारे में, क्या सही है क्या गलत है? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।